PALEOarchean का टाइम पीरियड है 3.6 से 3.2 अरब साल पहले। Late heavy bombardment के आखिरी साल में इओआर्कियन एरा खत्म होता है। इस पीरियड में एस्टेरॉयड और कॉमेट की ज़बरदस्त बमबारी चलती रही। एस्टेरॉयड और कॉमेट अपने साथ जीवन को संभव बनाने वाला तत्व लाते हैं। ऐसी संभावना है कि जीवन को संभव बनाने वाला तत्व अंतरिक्ष से आया था। कॉमेट्स और मेटेरॉइड्स में एमिनो एसिड्स पाया गया है। 1969 में एक मेटियोराइट मुर्चिसन ऑस्ट्रेलिया पे गिरा। उसमें कई एमिनो एसिड्स ऑर्गेनिक कंपाउंड्स पाए गए, जो कि बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं प्रोटीन के। मेटेरॉइड्स में इसी तरह का ऑर्गेनिक कंपाउंड होगा जो युवा धरती पर गिरा था। हो सकता है कि उसने जीवन शुरू कर दिया हो। समय है करीब 3.6 से 2.7 अरब साल पहले। पहला सुपर कॉन्टिनेंट Vaalbara इसी समय पर बना था। अनुमान है कि वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया और साउदर्न अफ्रीका से चट्टान जमा होकर Vaalbara कॉन्टिनेंट बना था। 1991 में वैज्ञानिकों ने चेरनोबिल न्यूक्लियर रिएक्टर के बीचों बीच एक खास तरह के फंगस की खोज की, जो वहां फल फूल रहा था और रेडियो एक्टिव वेस्ट को बतौर खाने के रूप में इस्तेमाल कर रहा था। ये उस खास तरह के फंगस की जीती जागती मिसाल थी जिसे एक्सट्रीमोफाइल कहते हैं। ये जीव ऐसी जगह पर पनपता है जहां ज़्यादातर प्राणियों के लिए रहना घातक होता है। अस्सी की दशक से वैज्ञानिक ऐसी जीवों की खोज निरंतर कर रहे हैं जो गहरे समुद्र के hydrothermal vents में विकसित हो रहे थे। 1993 में पहले से ही 100 से अधिक गैस्ट्रोपॉड प्रजातियों को hydrothermal vents में पाया जाता था। Hydrothermal vent पर 300 से अधिक नई प्रजातियों को खोजा गया है। Hydrothermal vent एक ओपनिंग या दरार है सी फ्लोर पे, जिसमें से हॉट केमिकल रिच वाटर बाहर आता है। Hydrothermal vents आमतौर पर ज्वालामुखीय रूप से सक्रिय स्थानों के पास पाए जाते हैं। ये वे क्षेत्र हैं जहां टेक्टोनिक प्लेट्स फैल रही हो, ओशन बेसिन और हॉट स्पॉट्स। ये वेंट पृथ्वी पर एकमात्र स्थान है जहां जीवन के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत सूर्य नहीं बल्कि इनऑर्गेनिक पृथ्वी ही है। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि इन जीवों के माध्यम से हम समझ सकते हैं कि अरबों साल पहले की कठोर परिस्थितियों में धरती पर जीवन कैसे विकसित हुआ। ये जीवन का सिलसिला शायद ज्वालामुखी के सुराखों में शुरू हुआ। युवा महासागरों में जटिल रासायनिक प्रतिक्रियाओं ने कार्बन युक्त मॉलिक्यूल्स को सरल जीवित सेल्स में बदल दिया, जिन्हें जीने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं थी। इसके बजाय उन्होंने सल्फर और अन्य तत्वों से ऊर्जा बनाई। जीवन स्पष्ट रूप से 3.5 अरब साल पहले से प्रोकैरियोट फॉसिल्स के साथ Archean के दौरान उत्पन्न हुआ था। इन शुरुआती फॉसिल्स को साइनोबैक्टीरिया माना जाता है। इस अवधि के माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने अपने मेटाबॉलिज्म में ऑक्सीजन के बजाय मीथेन या हाइड्रोजन का उपयोग किया हो सकता है, इसीलिए उन्हें एनएरोबिक यानी गैर ऑक्सीजन उपयोग के रूप में जाना जाता है। फर्मेंटेशन मेटाबॉलिज्म का आधुनिक उदाहरण है। इस प्रकार के मेटाबॉलिज्म ऑक्सीजन आधारित यानी एरोबिक मेटाबॉलिज्म या रेस्पिरेशन की तुलना में 30 से 50 गुना कम प्रभावी है। Archean के दौरान महाद्वीपों के गठन और पृथ्वी पर जीवन की शुरुआत की अनुमति देने के लिए पृथ्वी की क्रस्ट ठंडी हो गई थी। पृथ्वी पर जीवन को जन्म देने वाली प्रक्रियाओं को पूरी तरह से समझा नहीं गया है, लेकिन इस बात के पुख्ता सबूत हैं कि जीवन या तो हैडियन इयॉन के अंत में या Archean Eon के निकट अस्तित्व में आया, क्योंकि पृथ्वी में महासागर थे।
यह वह जगह है जहां जीवन लगभग 3.5 अरब साल पहले शुरू हुआ था। स्ट्रोमेटोलाइट्स पूरे Archean में पाए जाते हैं और Archean में कॉमन देर से बनते हैं। साइनोबैक्टीरिया वातावरण में फ्री ऑक्सीजन बनाने में सहायक थे। सबसे पहले पहचाने जाने वाले फॉसिल्स या जीवाश्मों में स्ट्रोमेटोलाइट्स होते हैं, जो साइनोबैक्टीरिया द्वारा उथले पानी में बनाए गए माइक्रोबायल मैट्स होते हैं। शुरुआती स्ट्रोमेटोलाइट्स वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में खोजे गए 3.48 अरब साल पुराने सैंडस्टोन में पाए जाते हैं। पूरे Archean में स्ट्रोमेटोलाइट्स प्रचुर मात्रा में बढ़ गए, लेकिन प्रोटीरोजोइक के दौरान गिरावट शुरू हुई। ग्रेफाइट के प्राचीन टुकड़ों की मौजूदगी से पता चलता है कि जीवन 3.95 अरब साल से भी पहले कभी उभरा होगा। प्रोकैरियोटिक सेल्स में ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है। न्यूक्लियस में ही जेनेटिक मटेरियल होता है। प्रोकैरियोटिक सेल्स में केवल एक मेम्ब्रेन होती है जो बाहरी मेम्ब्रेन के रूप में सेल को घेरे रहती है। यूकैरियोटिक सेल्स में एक न्यूक्लियस होता है जो एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से घिरा होता है और इसमें अन्य ऑर्गेनेले भी होते हैं जो सेल में विशिष्ट कार्य करते हैं। जिन जीवों में प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं वे यूनिसेलुलर होते हैं और उन्हें प्रोकैरियोट्स कहा जाता है। प्रोकैरियोट बाइनरी फिजन के माध्यम से प्रजनन करता है। जब एक प्रोकैरियोट बड़े आकार में बढ़ता है तो बाइनरी फिजन की प्रक्रिया होती है। यह प्रक्रिया डीएनए को डुप्लिकेट करती है। फिर डीएनए की प्रत्येक नई स्ट्रैंड को अलग-अलग सेल्स में विभाजित करती है। यह प्रक्रिया माइटोसिस की तुलना में सरल है और इस तरह के बैक्टीरिया बहुत तेजी से रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। PALEOarchean एरा के अंत की ओर पृथ्वी के इतिहास में सबसे बड़ी टक्कर वाली घटनाओं में से एक तब हुई जब एक बड़े शहर के आकार लगभग 3.26 अरब साल पहले ग्रह में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। हालांकि इम्पैक्ट का मैग्नीट्यूड ज़्यादा था उस इम्पैक्ट से जिसने अरबों वर्षों बाद डायनासोर को मिटा दिया, पर जीवन किसी तरह जीवित रहने में कामयाब रहा। इसका नेक्स्ट वीडियो देखना नहीं भूलिएगा, जिसमें हम Archean ईऑन का नेक्स्ट एरा यानी मेसो Archean के बारे में जानेंगे, जिसमें पृथ्वी पर पहला ग्लेशिएशन होगा।